स्पिन गेंवास को लाया जा रहा है यहाँ बहुत ही आकरामक बल्लेबास है यह विश्व प्रिकेट में बदकिस्मत रहे हो वहाँ बॉल सीधा फिल्टर के हाथ इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूच भूच और नियंत रन के साथ गेंवाजी करनी होगी यहाँ बॉल सीधा फिल्टर के हाथ में तोई रन है ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है जो मदद इस गेंवास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा यह वास की आँखे तो जील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंवास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंक समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का यह तो तौफे में दी गई गेंथी और बल्लेबास बिल्कुल भी नहीं चुके यह एक ऐसे बल्लेबास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंड कहा मारेंगा बहुत ही मजाकत से उठा गिया है वहाँ छे रख तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंतरन के साथ गेंबाजी करनी होगी यहाँ उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका यह इनकी लेंग्ट का नुमान तो वो इन्होंने बहुत ही जल्दी लगा लिया था बहुत ही खुबसूरत शौट तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगा पतरनाख केन और सुधा बल्लेबास की शरीप को लखें पिछले कुछ मैचों से बहुत बाहर पॉइंट की दिशा में खेलके आउट हुए इसलिए अब पॉइंट पर फिलिडर मौजूद शौट अलफाज कमपड़ जाए इस शौट का वर्नन करने में इनके तो बल्ले से सिर्फ चोके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद का हमारे में कि अगा मतवा थी यह को अगल ताकर खेल दिया है रूं शौर्ट सूर्ट और यह सीधा बौंडरी के पार अगय के अगय कि आगक